इन दिनों सोसल मीडिया पर एक तेंदुए के रात में गाय से मिलने वाली तस्वीरे खुब वायरल हो रही है ये सुनकर आपको भी हैरानी हो रही होगी ऐसा होना भी लाजमी है क्योंकि जब सिकार और सिकारी एक साथ बैठे हो तो इसे देखकर और जानकर हर किसी को हैरानी होगी लेकिन हैरान मत हो ये क्योंकि यह 16 आने सच है दरसल IFS ओफिसर सुसानता नंदा ने अपने ट्विटर हंडल पर एक तस्वीर सेयर की है जिसमें एक तेंदवा गाय के साथ बैठा नजर आ रहा है इस तस्वीर के कैप्शन में सुसानता नंदा ने लिखा है इस फोटो में सिकार और सिकारी एक साथ बैठे हैं कई रातों तक ये तेंदवा इस गाय के पास आया क्योंकि गाय ने इसे अपने बच्चे की तरह पाला था इस फोटो का क्रेड़ उन्होंने फोटोग्राफर रोहित ब्यास को दिया है ये तस्वीर बडोदरा के अंतोली गाउं की बताई जा रही है कहा जाता है कि साल 2002 के अक्टूबर से अंतोली गाउं के लोगों के सोने का समय तब से बदल गया जब से रात में एक गाय और तेंदवा मिलने लगे रोज ये गाय के पास आता आकर बैठ जाता और कुछ घंटो बाद वापस चला जाता गाय उसके कान गर्दन को इस्तरह चाटती और उसे प्यार करती मानो वो उसकी मा हो यहां तक कि ये तेंदवा गाय के गले भी लग जाता था तो बिल्कुल उसके पास बैठता गाय से थोड़ी दूर ही बकडिया बंदी होती थी लेकिन तेंदवा ने कभी उन पर हमला नहीं किया गावालों की माने तो तेंदवा जब भी आता तो आसपास के कुट्टे भौकने लगते गाय के भी कान खड़े हो जाते यहां तक कि जब आसपास के लोग दिखते तो तेंदवा फरार हो जाता बन अधिकारियों के मुताबिक कई दफ़ा जानवरों के बैभार में बदलाव आ जाते हैं इस केस में संभवता कि अब तेंदवा पहले कभी इस गाय के पास आता होगा तो ही इसे वो गाय याद है फैर जो भी हो लेकिन इससे इतना तो साफ होता ही है कि जानवर भी प्यार का कर्च उतारने के लिए अपना नेचर भूल जाते हैं ब्यूरो रिपोर्ट